नमस्कार दोस्तों, Jyoti Bhagwatkar Kitchen में आपका स्वागत है। दिवाली का सीज़न है, आज हम चकली बनाएंगे। चकली बहुत प्रकार की होती है, जैसे चावल की चकली, गेहूं के आटे की चकली, मिक्स दाल की चकली, रेडीमेड आटे की चकली। तो आज हम चावल के आटे की चकली बनाएंगे। चावल की चकली बनाने के लिए बहुत कम टाइम लगता है और बहुत आसानी से बहुत जल्दी ये चकली बनकर तैयार हो जाती है। चावल की चकली बनाने के लिए हमारे घर में जो सामान है उसी से चावल की चकली बन जाती है। चावल की चकली बहुत क्रिस्पी टेस्टी बनती है। चावल की चकली बच्चों से लेकर बूढ़ों तक सभी को पसंद आती है। चावल की चकली बनाने के लिए मैं जितने भी टिप्स बताऊंगी वैसे ही आप चावल की चकली बनाना। एक बार चावल की चकली बनाएंगे तो हर बार चावल की चकली ही आप बनाना पसंद करेंगे। चावल की चकली का सामान घर पर आसानी से मिल जाता है। इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए। एक बार चावल की चकली बनाएंगे तो आप इसे दो से तीन महीने तक स्टोर करके रख सकते हो। एयर टाइट कंटेनर में इसे भरकर रख दीजिए। तीन महीनों तक ये चावल की चकली खराब नहीं होगी। एक बार चावल की चकली बनाइए और जब मन चाहे तब आप चावल की चकली खा सकते हो।
चावल की चकली बनाने के लिए दो कप चावल का आटा लिया है, दो चम्मच तिल लिए हैं, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच अजवाइन, थोड़ी सी सौंफ, तेल लिया है बड़े दो चम्मच, धने लिए हैं एक चम्मच, स्वादानुसार नमक और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है। अब ये सभी हम चावल के आटे में डाल देंगे। तेल भी डाल दिया है। सभी मसाले इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चम्मच की सहायता से अब हम ये सब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डेढ़ कप गरम खौलता हुआ पानी डालेंगे। ये सब पानी अच्छे से डालकर मिक्स कर लेंगे। चम्मच से हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये सब अच्छे से मिक्स हो गया। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। मिश्रण ठंडा होने के बाद इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाकर एक आटा गूंद लेंगे। ये मैंने आटा गूंद लिया है। आटा ज़्यादा सख्त भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। मीडियम आटा गूंद लिया है। अब थोड़ा आटा लेके हम चकली के पात्र में इसे डाल देंगे। आटा पूरा ऐसे पैक पैक करके भरना है, दबा दबा के। चकली का आकार एक सरीका आने के लिए एक छोटी प्लेट ली है। सभी चकली हम इसी प्लेट पर बनाएंगे, यानी कि चकली सभी एक सरीकी बनेंगी। इस तरह से हमें चकली बना लेनी है। हमारा आटा देखो कितना अच्छा बना है, चकली टूट भी नहीं रही है। सभी आटे से हम ऐसे चकली बना लेंगे। अब हाथ से तोड़कर चकली हम ऐसे पैक कर लेंगे। बहुत अच्छी हमारी चकली बनकर तैयार है। देखो ऐसे मैंने प्लेट से, छोटे प्लेट से चकली बना ली है। अब हम इसे तल लेंगे। गैस पर तेल रखा है, तेल अच्छे से गर्म हो गया है।
अब गैस की फ्लेम हमें एकदम लो कर देनी है। धीरे से हम एक एक चकली तेल में डालेंगे। जितनी बैठेंगी उतनी ही हमको चकली डालनी है। मैंने यहाँ पर सिर्फ दो चकली डाली है। अब धीमी आंच पर एक तरफ से चार पाँच मिनट हम इसे तल लेंगे। गैस की फ्लेम एकदम लो ही रखनी है, नहीं तो चकली जल सकती है। चकली एक तरफ से अच्छे से तलने के बाद ऊपर आ जाती है। अब चकली को पलट देंगे। अब दूसरी साइड से हम इसे दो से तीन मिनट तल लेंगे। आप भी अपने घर ऐसी ही चकली बनाइए। इस बार चावल के आटे से चकली बनाइए। दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चावल की चकली बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसे तेल में से निकाल लेंगे। पूरा तेल हम ऐसे झार लेंगे। बाकी की चकलियां हम ऐसे ही तल लेंगे। ये देखो, सब चकलियां मैंने तल ली है। बहुत अच्छी हमारी चावल की चकलियां बनकर तैयार हो गई है। देखो कितनी अच्छी हमारी चावल की चकलियां बन गई है। एक चकली मैं आपको तोड़कर बताती हूँ। क्रिस्पी चावल की चकली बनकर तैयार हो गई है।
देखो हमारी चावल की चकली कितनी अच्छी बनकर तैयार हुई है। आप इसे छोटी भी बना सकते हो। आप भी ज़रूर चावल की चकली घर पर बनाइए और कैसी बनी है मुझे कमेंट करके आप बताइए। दोस्तों, मेरे प्यारे प्यारे बहन भाइयों, आपको चावल की चकली कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए। आपका कुछ सुझाव होगा तो वो भी आप मुझे कमेंट करके बताइए। दोस्तों, मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाजू में जो बेल आइकॉन है उसे ऑल पर क्लिक कीजिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। दोस्तों, मिलते हैं और एक बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you.